अगर आपके भी स्विच बोर्ड में इस तरह की सिचुएशन बार बार होती है जलने की, तो इससे आप कैसे बचें, ये सब जानने के लिए पूरा लास्ट तक ज़रूर देखें। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो पिन है ये बिल्कुल जल चुकी है और सॉकेट की अगर बात करें तो ये पूरा तरीके से गल चुका है, यानी कि स्विच बोर्ड जो है वो पूरी तरीके से गल चुका है, स्विच गलते गलते बच गया है। ठीक है, तो यह सिचुएशन सर्दियों के अंदर देखने को मिलती है जब गीज़र हीटर वगैरह हम लगाते हैं। तो इससे बचने के लिए एक छोटा सा आपको सिस्टम लगाना होगा जिससे कि पूरी सर्दी के अंदर आपका गीज़र कभी भी गीज़र से सॉकेट नहीं जलेगा। तो आपको क्या करना है, ये जो वायर देख रहे हैं गीज़र का, यहाँ पर गीज़र बनाया हुआ है, बिल्डअप गीज़र है, तो इसका वायर आप डायरेक्टली बिना सॉकेट के डायरेक्टली आप इसके अंदर कनेक्शन कर दें न्यूट्रल और फेस, और आप देख सकते हैं कि कभी भी इस ये जो स्विच है और सॉकेट है जलने के चांसेस बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। यह है तरीका।